20 तक पर एक फरवरी को हमारे बजट कवरेज में जुड़िये क्या? इस बजट में इंकम टैक्स को लेकर ATC की सीमा बढ़ाई जा सकती है आप अपनी राय हाँ या ना में प्रोबो पर दर्ज करवा सकते हैं प्रोबो हमारा ओपीनियन पार्टनर है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ मुलाइम सिम्यादो को दूसरा सरवोच नागरिक सम्मान पद में भूशन दिया गया क्या समाजवादी पार्टी इससे खुश नहीं है? या वो इसमें सियासत देखती है समाजवादी पार्टी का क्या रुख है? क्या वो नेता जी को सब के नेता जी बना रही है हम ये भी बताएंगे और साथ-साथ ये भी देख लीजे कि अब जब स्वामी पुरेसाद मौरेया ने पंडितों और पुरोहितों के खिलाप ब्रामवन बिरादरी के खिलाप बोला तो कैसे समाजवादी पार्टी के गणतंत्र दिवस के पूरु संध्या पर जब पद्म पुरस्कारों का एलान हुआ तो उसमें सबसे चौकाने वाला नाम पद्म विभूशन के तौर पर मुलायम सिंग्यादों का था बीजेपी के सबसे बड़े सियासी दुश्मन, सबसे बड़े सियासी विरोधी मुलायम सिंग्यादों को केंद्र सरकार ने पद्म विभूशन से नवाजा ये देश का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है शायद समाजवादी पार्टी को भी इसकी भनक नहीं थी कि ये सम्मान बीजेपी उनके निधन के महज कुछ महीनों के अंदर ही देगी समाजवादी पार्टी ने रात में तो कोई प्रतिक्रिया नहीं दी लेकिन सुभे होते होते उनकी प्रतिक्रियाएं शुरू हो गए किसी ने कहा ये अवार्ड किसी ने कहा कि ये अवार्ड मन्जूर है कुबूल है तो किसी ने कहा कि ये मजाक है लेकिन ज्यादा तर लोगों ने समाजवादी पार्टी के बड़े नेताओं ने इसे अंडर प्ले करने की कोशिश की, कि ये तो नेता जी के व्यक्तित्तों के से मैच नहीं खाता, उन्हें सर्वोच्च सम्मान दिया जाना चाहिए था, यानि की भारत रखी, तो पहले सुनिए किस तरीके से बयान आने शुरू हुए, आज इटावा में डिमपल यादो थी मुलायम सिंग्यादों की बहु, मैनपूरी की सांसर, वहाँ पर जहंडत तोलन के कारिक्रम में थी, सबसे पहले उनका रियाक्शन आया, और उन्होंने पन विभूशन मिलने पर तो कुछ नहीं कहा, उन्होंने इतना कहा कि नेता जी को भारत रत मिलना चाहिए था, पहले स नेता जी को जो पदम भूशन की अपाथी दी गई है, यह मैं समझती हूँ, नेता जी को भारत रत मिलना चाहिए, और पहले ही इस तरह की अपाथी मिल जानी चाहिए थी, नेता जी को, लेकिन हमारी मांग के सरकार से कि नेता जी को भारत रत मिलना चाहिए, पदम भूशन कि अवजीकों की आब आज को बिलंद किया ज तो उसकी बज़ेद से नेता जी किलिये यह इतना परियात के उनको स्थ परेदर तुनी चाहिए कि नहीं? कि नहीं नहीं हो लादाा करता हूँ जनता की मांग है तो उसे तो पूर करना चाहिए तो आपने सुना शिवपाल यादो ने क्या कहा, शिवपाल यादो ने भी वही कहा जो डिमपल यादो ने कहा, कि उनका व्यक्तित भारत रत्न के लायक है और उन्हें भारत रत्न मिलना चाहिए था, यानि कि केंदर सरकार ने मुलायम सिंग यादो को जो सम्मान दिया है, उस स्री हसन जो की फायर ब्रैंड मुस्लिम चेहरे हैं समाजवादी पार्टी के उन्हें कहा कि ये खुबूल है ये जो अवार्ड उन्हें दिया गया है पद्विभूशन का ये मन्जूर है लेकिन उन्हें भारत रत मिलना चाहिए ये भी सुनिये और उसके बाद हम बताएंगे कि स्वामी प्रसाइद मौरे ने क्या कहा नेता जी का देश के अंदर जो गद है और सिर्फ देश ही नहीं बलकि तमाम दुनिया में पहचाने जाते हैं उनकी विचाधारा पे लोग चलते हैं नेता जी जैसा नेता शायद ही कोई आगे पैदा हो ये यकीनी तोर पे भारत से सम्मान करा जाना चाहिए था लेकिन जो भी उन्होंने सम्मान दिया है उसका शुक्रिया बहुत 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 देखिए उन्होंने क्या कहा ये तो मुझे नहीं मालूम लेकिन उन्होंने सम्मान अगर दिया है तो हम वेलकम करते हैं लेकिन हमें भी एहसास है कि नेता ज चाहिए वो डिजर्व करते हैं। लेकिन जब उन्हें मुलायम सिंग्यादों को ये पद्विभूशन से सम्मानित किया गया तो सबसे तीखा बयान स्वामी प्रसाद मौरे का ही आया है और उन्होंने इसे मजाक बताया है। उनकी भी सुन लीजे। नेता जी को यदि सम्मानित करना ही था तो भारत रद्व के सम्मान से सम्मानित किया जाना चाहिए था। ऐसा नकर नेता जी के सम्मान का मजाक उड़या है जो भारती अन्ता पार्टी केंदर की शरकार का घटिया सोच को दर्शाता है। लेकिन केश्व मौरे ने क्या कहा? केश्व मौरे ने कहा कि बीजेपी विचारधारा देखकर सम्मान नहीं देते। बीजेपी के लिए व्यक्तित्तों के लिहाज से अगर किसी ने सारोजनिक जीवन में बड़ा काम किया है तो वो बराबर है। हम दूसरी पार्टियों से इस माइने में अलग हैं भिन हैं हम सब को सम्मानित करते हैं। सुनिए केश्व मौरे का बयान। और नेता जी स्री मुलायम सिंग्यादो जी के प्रति भारती जनता पार्टी कभी भी कोई भेद भाव नहीं करती है। और नेता जी को जो पदम विवुशन का सम्मान दिया गया है। मानि प्रधान मंत्री सी नरेंद मोदी जी का और केंद्र सरकार का मैं हिर्देश स्वागत करता हूं। और यहार नेड़े लेने का काम और साहस भारती जनता पार्टी ही कर सकती है। क्योंकि पूरवर्ती जब देश और प्रदेश में सरकारें थी तो एक परिवार और एक जाती और एक समुदाय तक सीमित रहते थे। लेकिन मैं मानि प्रधान मंत्री सी नरेंद मोदी जी के नेतित वाली सरकार को बहुत बहुत बधाई देता हूं। कि कभी भी कोई राजनेतिक मतवेद हमारे किसी से भी हो सकते हैं लेकिन जब सम्मान देने का काम कभी आउसर मिला है तो चाहे बाबुजी कल्याण सिंग जी को पदम विवुशन से सम्मानित करने का काम मनो प्रांत उनको भी दिया गया था और आज नेता जी मुलायम सिंग हो गया वो ये कि समाजबादी पार्टी को ये सम्मान भले ही गले उतर गया हो लेकिन वो इसे सारुजनिक तोर पर स्विकार करने को तयार नहीं और उसकी वज़ा भी साफ है और उसकी वज़ा ये है कि 2024 के चुनाव होने है मुलायम सिंग्यादो को बीजेपी ने या केंद सरकार ने इस समान के बाद नेताजी से सब के नेताजी बना दिया यानि कि अब वो पार्टी से उपर उठते जा रहे हैं और बीजेपी की कोशिश भी यही है कि मुलायम सिंग्यादो को सिर्फ समाजबादी पार्टी के संरक्षक समाजबादी नेता के तोर से पे न रखा जाए बलकि उनका दर्जा भी इतना उचा कर दिया जाए कि बीजेपी भी उसमें अपनी विरासत देख सके यही होता जा रहा है मोदी सरकार आने के बाद से मुलायम सिंग्यादो और प्रधानमंत्री मोदी के संबंध किसी से छुपे नहीं थे 2019 में चुनाओ के पहले मुलायम सिंग्यादो ने प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ सदन में की थी और यह कामना भी की थी कि इनकी सरकार दोबारा लोटे प्रधानमंत्री मोदी ने भी उनके निधन के बाद अपना जो चुनावी स्पीच था उसे रोक कर वो भावुक हुए और दस मिनट तक उनके बारे में बोलते रहे जब भी मुलायम सिंग्यादों का कोई जनम दिन होता कोई कारिक्रम होता था तो मुलायम सिंग्यादों को उनके जनम दिन पर कहीं न कहीं उन्हें विश करने मुख्यमंत्री खुद भेजे जाते थे चाहे अमिट्शा हों, चाहे धानमंत्री मोदी हों सबों ने पिछले 7-8 सालों में मुलायम सिंग के व्यक्तितों को उनके पार्टी से बढ़ा कर दिया और यहीं पर वो कैच है और यह कैच वो है कि 2024 के चुनाओं में BJP जिस वोट बैंक पर नजने गढ़ा कर बैठी है वो यादो वोट बैंक भी है और उसे लगता है कि समाजवादी पार्टी से जिस दिन मुलायम सिंग यादो के कद को पार्टी से बढ़ा कर दिया जाएगा जिस दिन समाजवादी पार्टी के नेता मुलायम सिंग यादो सबके नेता हो जाएंगे उस दिन यह वोट बैंक का एक बड़ा तबका उनके साथ भी जुड़ जाएगा साथ साथ इमोशनल स्तर पर भी मुलायम सिंग यादो को सम्मानित करने से बीजेपी को लगता है कि 24 के चुनाओं में यादो बिरादरी का एक बड़ा मत दाता उनके साथ मनोवेग्यानिक तोर पर भी जुड़ सकता है तो इसके पीछे की कहानी कई है और आने वाले दिनों में क्या ये बीजेपी का मास्टर स्ट्रोक हो सकता है इस पर हमारी नजरें बनी रहेंगी और अब हम आपको आगे दिखाएंगे कि किस तरीके से रामचरित मानस का विवाद अब समाजवादी पार्टी के भीतर बड़े बड़े बिरादरी के नेताओं को आपस में ही लड़ा रहा है तो सवाल तो उठाया था रामचरित मानस की चौपाईयों पर स्वामी प्रसाद मौरे ने लेकिन अब ये लड़ाई पार्टी के भीतर बिरादरी के नेताओं के बीच पहुँच गई है स्वामी प्रसाद मौरे ने रामचरित मानस की चौपाईयों से इतर अब मोर्चा ब्रामभण नेताओं, पंडितों, पुरोहितों के खिलाफ खोल दिया राय बरेली में जब उन्होंने पंडित नेताओं, ब्रामभण नेताओं और खास करके समाजवादी पार्टी के नेताओं के खिलाफ ही बोला तो उसके बाद अब समाजवादी पार्टी के भीतर के ब्रामभण नेताओं ने भी उनके खिलाफ बोलना शुरू कर दिया है पहले आप सुन लिजे कि कल स्वामी प्रसाद मौरे ने राय बरेली में क्या कहा था कैसे उन्होंने पंडितों और प्रोहितों के खिलाफ अपनी बात रखी थी उसके बाद देखिए कैसे पूरु मंत्री और विधायक पवन पांडे ने जो कि अयोध्या से हैं उन्होंने स्वामी प्रसाद मौरे की क्लास लगाई आदर्णियों स्वामी प्रसाद मौरिया जी ने जो कहा है ये उनकी अनभव हींता का और अल्प ग्यान का परिचायक है ब्रामनों का इतिहास इस देश में क्या रहा है उन्हें पढ़ना चाहिए देश की आजादी से लेकर, बिज्यान से लेकर, दवाई बनाने से लेकर, सड़क बनाने से लेकर और समाच को चलाने तक ब्रामन का दुनिया में इस हिंदुस्तान में उत्तर प्रदेस में क्या रोला है ये उनको जानना चाहिए हम लोग बसुधायो कुटमबुकम की परिकलपना को मानने वाले लोग हैं सरवे भवंत सुखना सारे लोग प्रसंद हो सबके घर में तरक्की आए हर जाती वर्ग मजभब का अदमी अगड़ा पिछडा दलित मुसल्मान यहां तक की भी हम जानवरों के भी और दुनिया के पूरे विस्व मंगल कामना करते हैं कि सबका भला हो तो आपने सुना दोनों नेताओं को और पवन पांडे ने स्वाइन प्रसाद मौरिक को के बीजेपी के दिनों के और उनके वक्त के मलाई की याद दिला दी आने वाले वक्त में अगर विवाद नहीं थमा तो बीजेपी से कहीं ज़्यादा समाजवादी पार्टी के भीतर ये घमासान नया शकल अख्तियार कर सकता है तो ये था आज का यूपी हम फिर हादर होंगे तब तक आप देखते रहें यूपी तक हुआ है